नमस्कार दोस्तों, मैं परवीन दलाल, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। दोस्तों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था यूनिवर्सल सोलर कंट्रोलर और नॉर्मल सोलर कंट्रोलर में क्या फ़र्क होता है। तो वो वीडियो को आपने बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए धन्यवाद। और इससे बहुत सारे किसानों को फ़ायदा हुआ, जो किसान भाई अपने सोलर सिस्टम को घर पर भी यूज़ करते हैं और खेत में भी यूज़ करते हैं। तो अभी 27 दिसंबर को जो पोर्टल खुला था, वो 36 घंटे ही चला, उसके बाद बंद हो गया था। जो किसान भाई जिनका अप्लाई नहीं हो पाया, जिन्होंने अपना आवेदन नहीं किया, अब साइट दोबारा मार्च में खुलेगी तो वो दोबारा आवेदन कर सकते हैं। तो उसके ऊपर कैसे आवेदन करना है, उसके लिए मैं आप के लिए वीडियो बनाऊँगा, ताकि आप अपने घर बैठे उस, आप घर बैठे और उसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं सोलर का, जिसके लिए आपको सीएससी में जाने की आवश्यकता नहीं है, उससे आपका टाइम भी बचेगा। क्योंकि ये जो हरियाणा विभाग की तरफ़ से जो स्कीम है हरियाणा सरकार की, ये पहले आओ, पहले पाओ के आधार पर आधारित है। तो इसीलिए मैं वीडियो बनाऊँगा जिसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म पूरा भर के दिखाऊँगा, कैसे उसको फिल करना है क्या क्या हमें सावधानियाँ बरतनी है, उसके बारे में वीडियो मैं अलग से बनाऊँगा। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कितने सोलर पैनल पर कितने hp का पंप चलता है। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे दोस्तों के फ़ोन आते हैं, बहुत सारे किसान भाई ये कहते हैं कि आप हमें ये बताएँ कि दो hp का पंप कितने पैनल पर चलेगा, तीन hp का पंप कितने पैनल पर चलेगा, पाँच hp का पंप कितने पैनल पर चलेगा। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ और एक बिल्कुल से सीधी, सीधे सीधे और एक आसान तरीके से मैं आपको समझाऊँगा कि कितने पैनल पर कितने hp का पंप चलेगा। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें और जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, वीडियो को ज़्यादा लंबा न करते हुए। दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जो सरकार द्वारा सोलर ट्यूबवेल हमें मिलते हैं उनमें साथ में वो समरसीबल देते हैं, छः इंची समरसीबल, और छः इंची समरसीबल को डालने के लिए हमें कम से कम सात इंच का बोरिंग की आवश्यकता होती है और हमारे क्षेत्र में सात इंच का जो बोरिंग है वो नहीं हो पाता है। किसान भाइयों के लिए सबसे बड़ी समस्या यही है। और जो सोलर जो पंप जो थ्री फेस का देते हैं, वो पानी कम निकालता है। कुछ किसान भाई सात इंची बोरिंग भी करवा लेते हैं, लेकिन वो पानी कम निकालता है। ये सबसे बड़ी समस्या हम किसान भाइयों के सामने आती है। तो दोस्तों, उसी समस्या को लेकर आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जो हमारा सोलर सिस्टम AC लगा है, AC और DC ये आपको पता होगा। जो हमारा DC pump होता है वो डायरेक्ट करंट से चलता है, और जो AC होता है वो अल्टरनेटिव करंट होता है। जो हमारे घरों में लाइट आती है वो AC होती है। जो DC का जो सिस्टम है, जो हमारे पैनल है, वो सभी पैनल DC आउटपुट देते हैं। जो और जो कंट्रोलर बीच में लगा होता है, जिसे हम वीएफडी भी कहते हैं, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव, वो डीसी को AC में कन्वर्ट कर देता है और उसके बाद हमारी हमारी AC pump उसके ऊपर चलता है। कुछ हमारे दोस्त फ़ोन पे पूछते हैं कि DC pump पर AC, DC कनेक्शन पर AC pump चल जाएगा। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि जो डीसी करंट और AC दोनों अलग अलग होते हैं। डीसी करंट पर डीसी ही कोई जो मोनोब्लॉक है या कोई पंप है वो डीसी का ही काम करेगा, और जो AC है उस पर AC ही काम करेगा। तो दोस्तों देखिए, मैं आपको बताने वाला हूं, जो हमें सोलर सिस्टम जो हमारे खेत में लगता है AC, जो आउटपुट AC देता है, उसके ऊपर हम थ्री फेस का कोई भी पंप चला सकते हैं। जो सोलर कंपनियां हम किसान भाइयों को ठगती हैं कि ये इस पे नॉर्मल पंप नहीं चलेगा, सिर्फ सोलर पंप ही चलेगा, और वो सोलर पंप हमें बहुत ज़्यादा रेट में हमें देते हैं। ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। इसके ऊपर आप कोई भी थ्री फेस का 2800 से उनतीस सौ आरपीएम वाला पंप आप चला सकते हैं, जो 1450 चक्रों में भी पंप आता है मोनोब्लॉक, और 2880 या उनतीस सौ आरपीएम या साढ़े उनतीस सौ आरपीएम, इन आरपीएम में भी मोनोब्लॉक पंप आता है। वो सोलर सिस्टम पर नहीं चलता, जो 1400 चक्रों में होता है वो नहीं चलेगा। अट्ठाईस सौ उनतीस सौ आरपीएम वाला कोई भी आप पंप चला सकते हो। तो दोस्तों, अब बात आती है कि कितने पैनल पर कौन दो hp का पंप चलेगा, कितने पैनल पर तीन hp का पंप चलेगा, कितने पैनल पर पाँच hp का पंप चलेगा। दोस्तों, इसके लिए मैं आपको एक सीधा सीधा मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, जो हमें सब्सिडी के ऊपर जो पैनल मिलते हैं, चाहे सब्सिडी पे मिले या हम खरीद कर लेके आए, जो पैनल होते हैं वो साठ सेल और बहत्तर सेल में आते हैं। बहत्तर सेल का जो पैनल होता है 300 से सवा तीन सौ वाट का पैनल होता है और सरकार भी वही पैनल हमें देती है, तीन सौ सवा तीन सौ वाट का पैनल बहत्तर सेल वाला। और एक जो बहत्तर सेल का पैनल है, उसका जो मैक्सिमम वोल्ट का जो आउटपुट है, जो एक पैनल ज़्यादा से ज़्यादा जो 45 वोल्ट डीसी जनरेट करता है और एक पैनल 8 से 9 एम्पेयर हमें देता है डीसी। तो दोस्तों, अब आप सपोज कीजिए जैसे आपने 10 पैनल लगाए, 10 पैनल पर हमारी जो डीसी जो वोल्ट है वो करीब करीब साढ़े चार सौ वोल्ट डीसी हो जाती है और हमारे पास 9 एम्पेयर रह जाते हैं। और इनका जो कनेक्शन होता है वो सीरीज में कनेक्शन होता है, यानी कि प्लस माइनस प्लस माइनस एक दूसरे साथ आप जोड़ते चले जाओ और लास्ट में हमारे पास एक प्लस और एक माइनस बच जाएगा। तो तब वहां पे अगर यदि हम मल्टीमीटर से इसकी पावर मापेंगे तो हमारे पास साढ़े चार सौ वोल्ट डीसी और आठ से नौ एम्पेयर हमें मिलेंगे। और जब हमारा कंट्रोलर साढ़े चार सौ वोल्ट डीसी को AC में कन्वर्ट करेगा तो इस समय हमारे पास करीब करीब 200 से 250 वोल्ट AC करंट हमें मिलेगा और 8 से 9 एम्पेयर मिलेंगे। अब दोस्तों, कोई भी थ्री फेस का पंप है, चाहे वो एक hp का है, चाहे वो दो hp का है, चाहे वो पाँच hp का है, उन सभी पंप को चलाने के लिए जो स्टैंडर्ड वोल्ट ऑपरेट होती है वो 415 वोल्ट ऑपरेट पंप होता है, प्लस माइनस छः परसेंट या प्लस पंद्रह परसेंट, यानी कि कम से कम जो थ्री फेस का कोई भी पंप है उसको चलाने के लिए मिनिमम कम से कम हमें 300 वोल्ट AC की आवश्यकता होती है, चाहे वो पंप एक hp का हो या दो hp का हो या पाँच hp का हो। तो दोस्तों, हमने 10 पैनल लगाए, 10 पैनल पर हमें साढ़े चार सौ वोल्ट डीसी मिली, वो AC में कन्वर्ट हुई तो हमारे पास सवा दो सौ से ढाई सौ वोल्ट AC हमारे पास आती है। और जब हम इतनी ढाई सौ वोल्ट पर थ्री फेस का पंप चलाते हैं तो इसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आएगी, वो पानी पूरा नहीं निकालेगा क्योंकि हमारे पास जो वोल्ट है वो कम है। तो दोस्तों, इसके लिए हमें पैनल बढ़ाने पड़ेंगे। तो पैनल बढ़ाने के लिए दोस्तों मिनिमम आपने 12 से 13 पैनल तो लगाने ही पड़ेंगे, कम से कम 12 पैनल। और अगर यदि आप 14 पैनल लगा लेते हो तो उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी आती है। तो दोस्तों, हमने आप सपोज कीजिए हमने 12 पैनल लगाए। 12 पैनल लगाने के बाद हमारे पास जो डीसी वोल्ट है, एक पैनल 45 वोल्ट देता है, तो आप 12 पैनल इनसे 12 से आप गुणा करेंगे तो लगभग लगभग हमारे पास 510 से 520 वोल्ट डीसी पावर हमें मिलेगी। और जब 510 वोल्ट से 20 वोल्ट डीसी जब AC में कन्वर्ट करेगा हमारा कंट्रोलर, तो उस समय हमारे पास लगभग लगभग 300 से सवा तीन सौ वोल्ट AC पावर हमें मिलेगी। और कोई भी थ्री फेस का जो पंप है उसको ऑपरेट करने के लिए 300 वोल्ट AC तो मिनिमम चाहिए। तो हमारी 300 वोल्ट AC की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाती है, जिससे हमारा पंप आसानी से चल जाएगा। अब दोस्तों देखने वाली बात यह है, 300, सवा तीन सौ या साढ़े तीन सौ वोल्ट AC जब हमें मिल जाती है तो हमारा पंप रन कर जाता है, चाहे वो दो hp का हो, चाहे तीन hp का हो या पाँच hp का हो। इसके बाद जो देखने वाली बात होती है वो पंप पे होती है एम्पेयर। दोस्तों जो दो hp का थ्री फेस का मोनोब्लॉक पंप होता है वो 3.9, 3.9 एम्पेयर मैक्सिमम लेता है। और हमारे पास एम्पेयर कितने हैं, 8 से 9 या 7 से 9, ठीक है, वो थोड़ा धूप पे डिपेंड करेगा, लेकिन आपका जो पंप है वो चल जाएगा। अब दूसरा जो तीन hp का पंप होता है वो 6 एम्पेयर तक लेता है, और जो पाँच hp का जो पंप होता है वो 8 से 9 एम्पेयर लेता है। तो दोस्तों पंप चाहे आप एक hp का चलाएं या दो hp का चलाएं, कम से कम हमारी जो स्टैंडर्ड वोल्ट है यानी कि 300 वोल्ट या साढ़े सवा तीन सौ वोल्ट, इतनी वोल्ट AC हमारे पास होनी चाहिए। कुछ हमारे दोस्त हैं वो कहते हैं कि दो hp का पंप 12 पैनल पर चल जाता है, तो क्या एक hp का पंप 10 पैनल पर या 8 पैनल पर चलेगा? बिल्कुल नहीं चलेगा, क्योंकि हमारे पास जब तक 300 से साढ़े तीन सौ वोल्ट AC हमारे पास नहीं आ जाएगी तब तक कोई भी पंप अच्छा काम नहीं करेगा। तो दोस्तों आप 14 पैनल लगाते हो तो 14 पैनल लगाने के बाद हमारे पास जो AC वोल्ट का जो आउटपुट आता है वो करीब करीब 380 से 400 वोल्ट AC तक हमारे पास आ जाता है।
और जब हमारे पास 380 वोल्ट, साढ़े तीन सौ वोल्ट या 400 वोल्ट AC हमारे पास पावर होगी तो उस पर आप चाहे एक hp का पंप चलाओ, दो का चलाओ, तीन का चलाओ या फिर पाँच hp का चलाओ, वो पंप आसानी से काम करेगा और अपनी पूरी परफॉर्मेंस के साथ काम करेगा। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आप समझ गए होंगे कि कितने पैनल पर कितने hp का मोनोब्लॉक पंप चलता है। तो दोस्तों, अगली वीडियो में मैं आपको सोलर के जो फॉर्म निकलेंगे मार्च में, उससे पहले मैं वीडियो डालूँगा। अपने आप फ़ोन से आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, आपको क्या क्या सावधानियाँ बरतनी है। इसी के साथ आप लोगों का धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।